क्वेश्चन है reverse of the following chemical reaction is not possible. यहाँ पर एक रिएक्शन दी है आपको, जिंक जो कि सॉलिड स्टेट में है, कॉपर सल्फेट जो कि एक्वस स्टेट में है। इससे बनता क्या है, after the reaction zinc sulphate बना जो कि एक्वस स्टेट में है और कॉपर जो कि सॉलिड स्टेट में है। तो आपसे पूछा है कि reverse of the following chemical equation is not possible, इस केमिकल इक्वेशन का रिवर्स पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पर देखो हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें ये पहचानने की कोशिश करनी है कि रिएक्शन कौन सी है। यहाँ पर देखो जिंक है, जिंक ने कॉपर सल्फेट को के साथ रिएक्शन किया है, ठीक है। हमने क्या किया, एक्वस सॉल्यूशन लिया, यानी वाटर में कॉपर सल्फेट को मिक्स किया है। कॉपर सल्फेट तुम्हें ध्यान होगा इसका कलर होता है ब्लू। तो ये हमने सपोज एक बीकर लिया और इस बीकर में हमने कौन सा सॉल्यूशन डाला, कॉपर सल्फेट का एक्वस सॉल्यूशन लिया। ये कॉपर सल्फेट का हमने एक्वस सॉल्यूशन लिया है, ब्लू कलर का कॉपर सल्फेट होता है। और यहाँ पर हमने क्या किया है, एक जिंक का पीस लिया है और जिंक का जो पीस लिया है उस पीस पर, जिंक का पीस पर हमने क्या देखा, कुछ समय बाद रेड कलर का डिपॉजिट। मैं इसको ऐसी कलर बना देती हूँ, वैसे ये कुछ ग्रेज कलर का होगा, ठीक है। ये ऐसे करके जिंक के पीस ले लिया हमने, तो ये रिएक्शन हो रही है। अब ये जिंक है, ये मैंने क्या बनाया, ये है आपका जिंक और ये है आपका कॉपर सल्फेट। तो ये रिएक्शन हो रही है, ठीक है। ये मैं इसको बाउंड्री कर दे रही हूँ थोड़ा आपको आइडेंटिफाई करने के लिए। जिंक हो गया। अब यहाँ पर जब ये रिएक्शन हुई तो क्या हुआ, हमने इसको रिएक्शन को कुछ देर के लिए अनटच छोड़ दिया है। तो रिएक्शन के बाद क्या होगा, कलर फेड होगा इसका, यानी कि कलर कलरलेस हो जाएगा। कैसे कलरलेस हो जाएगा, जिंक सल्फेट बन जाएगा, क्योंकि ये जिंक जो है ये है मोर रिएक्टिव। किससे मोर रिएक्टिव है ये, कॉपर से मोर रिएक्टिव देन कॉपर। तो ये क्या करेगा, ये डिस्प्लेस कर देगा कॉपर को और जिंक सल्फेट बना देगा, ये भी एक्वस फॉर्म में रहेगा। और प्लस जो कॉपर होगा वो आपका जिंक के ऊपर डिपॉजिट हो जाएगा। किस कलर में डिपॉजिट हो जाएगा, कुछ रेडिश ब्राउन कलर में ये डिपॉजिट हो जाता है, ठीक है। तो ये कुछ रेडिश ब्राउन कलर में ये हमें डिपॉजिशन इसका दिखेगा, ठीक है। तो ये इस तरह से हमारा रिएक्शन हो जाती है। और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का ये एग्जाम्पल है, आपको ध्यान होगा आपने डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो पढ़ी है उसका एग्जाम्पल है ये। पूछा है आपसे कि इसका रिवर्स क्यों नहीं पॉसिबल है, तो रिवर्स में क्या होगा, मतलब हमने सॉल्यूशन जिंक सल्फेट का लिया, यदि हम रिवर्स करेंगे तो यानी हमने क्या किया है, सॉल्यूशन ले लिया है जिंक सल्फेट का एक्वा सॉल्यूशन, और जो आपका मेटल है वो क्या हमने लिया है, कॉपर। तो ये कॉपर के साथ में रिएक्शन है। तो देखो ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, यहाँ पर नो रिएक्शन होगी, कोई रिएक्शन होगी ही नहीं। और क्यों नहीं होगी, क्योंकि कॉपर जो है वो लेस रिएक्टिव है।
It is less reactive, किससे लेस रिएक्टिव है? Then zinc. तो ये जिंक से लेस रिएक्टिव है, इसलिए यहाँ पर रिएक्शन नहीं होगी। तो ये हमारा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल है। और हमेशा याद रखो कि जब हम ये रिएक्शन होती है तो यहाँ पर ये सॉल्यूशन क्या होगा, कलरलेस हो जाता है। और यहाँ ब्राउन कलर दिख रहा था अभी आपको, ये कलरलेस हो जाता है सिंपल। और इस पर जो जिंक पीस है उस पर क्या है, रेडिश ब्राउन कलर का डिपॉजिट दिखता है। यहाँ पर क्या है, ये reddish brown deposit, reddish brown deposit दिखता है जिंक के ऊपर, ठीक है। और जो कॉपर सल्फेट है उसका जिंक सल्फेट बन जाएगा और जिंक के ऊपर कॉपर का डिपॉजिट हो जाएगा। ये हमारी रिएक्शन है। लेकिन उसके उल्टा ही हम यदि हम कॉपर से रिएक्शन करते हैं जिंक सल्फेट सॉल्यूशन में तो कोई रिएक्शन नहीं होती। ये क्वेश्चन आपसे बहुत बार इस तरह भी पूछे जाते हैं कि आपको एक रिएक्शन दी जाएगी and it will be asked, पूछा जाएगा आपसे कि क्या रिएक्शन होगी या नहीं होगी, तो वहाँ आपको ध्यान देना होगा। देखो यदि तुम देखोगे कि जो मेटल है वो लेस रिएक्टिव है, लिख दोगे नो रिएक्शन, और जैसे हमने इसमें लिखा केस में कॉपर और जिंक सल्फेट की केस में। और यदि हम देखेंगे कि मेटल जो है वो मोर रिएक्टिव है तो हमें रिएक्शन कर देनी है। क्लियर, समझ में आ गया? Very good.